टीवी सीरियल रिष्टा का कहलाता है कि कहानी में लागतार नए ट्विष्ट आते जा रहे हैं दर्सकों को कुछ वक्त तक अभीरा और रूही की कमाल की दोस्ती देखने को मिली थी लेकिन अब रूही की अभीरा के प्रतिन नफरत ने एक नया रूप ले लिया है पहले जहां अर्मान की वज़ह से रूही अभीरा से नफरत करती थी वही अब वह इसलिए उससे नफरत करने लगी है क्योंकि उसे पता चल चुका है कि अभीरा असल में अक्ष्रा की बेटी है और खबर है कि यह नफरत अब एक अलगी लेबल पर जा सकती है चारू की शादी को लेकर चले हाई बोल्टेज ड्रामा के बीच अब रूही को पता चल चुका है कि अभीरा प्रेगनेंट है पहले जहाँ विद्या और परिवार की बाकी सदस्यों की जली कटी सुन रही अभीरा को अब अलग तरह के चुनोधियों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि अभीरा ने या सच अपने पती अर्मान को बता दिया है कि वह प्रेगनेंट है और इसकी प्रेगनेंसी के बावजूद वह इस बच्चे को रखना चाहती है लेकिन मुश्किल वहाँ से सुरु हुई जब रूही को पता चल गया कि उसके साथ साथ उसकी बहन भी जलदी ही मा बन सकती है रूही जो कि अपनी बहन अभीरा से नफरत करती है वो अब उसके बच्चे को दुनिया में नहीं आने देना चाहती रूही के पास अभीरा को नफरत करने की दो वज़े हैं पहले तो यह है कि अभी तक जो अटेंसन और प्यार उसे मिल रहा था उन अभीरा को मिलने लगेगा और दूसरी वज़ा यह कि अभीरा अक्षरा की बेटी है एक रिपोर्ट के मुताबिक रूही अपनी बहन अभीरा के बच्चे को कोक में ही मार देने का प्लान बनाएगी लेकिन उससे पहले कहानी में कई ट्विष्ट और टम्स आएंगे जिसकी वज़ा से वह ऐसा करने का फैसला करेगी अभीरा और रूही एक सेचुएसें में फस जाएगे जिससे बचने की कोशिस में अर्मान भी जख्मी हो जाएगा जिसके बाद अभीरा ना सिर्फ अपने पती अर्मान की जान बचाएगी बलकि रूही को भी बचाएगी रूही जोकी अपनी बहन से सक्ष नफरत करती है वो अभीरा को गले लगाएगी और खुश होगी कि उसने ना सिर्फ उसकी बल्कि उसके बच्चे की भी जान बचाई है इस अपडेट पर आपका क्या कहना है कॉमेंट कर हमें जरूर बताएं बॉलीबुड और एंटर्टेन्मेंट की खबरों के लिए देखते रहिए एबी भी एंटर्टेन्मेंट